नमस्कार दोस्तों, अगर मैं कहूं क्या भारत के अंदर अगर आपको कोई भी खाना बनाना है, भारतीय खाना बनाना है, तो उसमें सबसे ज्यादा जरूरी चीजें क्या है, तो आपके दिमाग में हो ना हो मसालों के साथ में तेल का नाम जरूर आएगा, क्योंकि कोई भी सब्जी बनाना हो, समोसा बनाना हो या फिर कोई भी नए प्रकार का फूड बनाना हो आपको, तो उसके अंदर तेल की आवश्यकता लगती है। अब भारत के अंदर इतना तेल प्रोड्यूस नहीं होता, जिसकी वजह से साठ प्रतिशत हमारी रिक्वायरमेंट का हम लोग इंपोर्ट करते हैं, जिसमें से भी सबसे ज्यादा इंपोर्ट होता है पाम ऑयल का, जो आता है Indonesia से। पर भारत की इस डिपेंडेंसी की वजह से भारत के अंदर कई सारी समस्याएं हम लोगों को देखने को मिलती है और अभी आप मार्केट में देख भी सकते हो आज के समय पर फूड ऑयल के प्राइसेस किस तरीके से आसमान छू रहे हैं, जिसकी वजह से गरीब व्यक्ति इस तेल को अफोर्ड कर पाना उसके लिए काफी ज्यादा मुश्किल है। ऐसी कंडीशन में हम चाहते हैं कि भाई इस edible oil को हम भारत के अंदर ही प्रोड्यूस करें, हम भारत के अंदर ही ऑयल सीड की खेती करें, और उसके लिए हम लोगों ने कई सारे मिशन चलाए भी हैं, पर वो बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाए क्योंकि हमारे यहाँ पे प्रोडक्टिविटी कमी है। पर अब Indonesia भारत के साथ आकर भारत के मिशन के अंदर कंट्रीब्यूट करना चाहता है ताकि भारत का पाम ऑयल मिशन सक्सेसफुल हो। पर Indonesia ये कर क्यों रहा है? यहां पर Indonesia की एक बहुत बड़ी गरज शामिल है। Indonesia भी भारत से कोई सी और चीज चाहता है। तो दोस्तों मैं शुभेंद्र सिंह चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा कि Indonesia और भारत का ये कॉपरेशन कैसे हम लोगों को मदद कर सकता है। साथ में ये भी डिस्कस किया जाएगा कि Indonesia की भारत से क्या गरज है जिसके कारण से वो हम लोगों के पाम ऑयल के प्रोडक्शन को और ज्यादा बढ़ाने में भारत की मदद करने वाला है। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में ऐसा रिटर्न टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको हमें मिल जाएगी। UPSC CSE की तैयारी करना, India के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर जुड़ना है तो आप लोगों के पास में बहुत अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन ही रहा, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। Delhi के Karol Bagh मुखर्जी नगर के अंदर, Prayagraj के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं, जहां पर India के ये टॉप एजुकेटर्स आप लोगों को ऑफलाइन क्लासेस के अंदर पढ़ाएंगे, जिनके द्वारा GS, CSAT, current affairs, ethics, optional, इन सारी चीजों की आप लोगों को कंप्रहेंसिव तैयारी कराई जाएगी। साथ में आप लोगों को Current Affairs के भी मटेरियल दिए जाएंगे। अगर आपको भी Unacademy के ऊपर जुड़ना है तो आप लोगों के पास में बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर से कई सारे टॉपर्स निकले हैं। पिछले साल 2023 में देश का सबसे बेहतरीन रिजल्ट Unacademy ने दिया था। टॉप 10 में 4 बच्चे, टॉप 20 में 10 बच्चे और टोटल 315 बच्चे UPSC CSE के अंदर क्वालिफाई हुए थे Unacademy से। अगर आपको UPPCS की भी तैयारी करना है तो आप सिविल लाइंस वाले सेंटर के अंदर Prayagraj में हमारे जुड़ सकते हो। अगर आपको Unacademy के सेंटर पर जुड़ना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने 2 लिंक दी हुई है, उन लिंक को टच करना, उनको खोलना, उनको पूरा फिल आउट करना। फिर आप जब उसके अंदर सारी डिटेल डाल दोगे तो हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, आपको कुछ फायदे होंगे साथ में, जैसे आपको फ्री कंटेंट मिलेगा, आपको वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी, साथ में आपको बताया जाएगा किस तरीके से आप Unacademy के ऊपर जुड़ सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आप समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या। देखो, India जो है वो सबसे बड़ा बायर है edible oil का, जिसके अंदर हम 13 मिलियन टन के आसपास ऑयल का इंपोर्ट करते हैं, जो कि भारत की टोटल रिक्वायरमेंट का 60% है, जिसमें से 2/3 ऑयल का इंपोर्ट हमारा अप्रोक्सीमेटली पाम ऑयल का होता है। 20% के आसपास हम सोया ऑयल और सनफ्लावर ऑयल लगभग 16% तक इंपोर्ट करते हैं। ये डाटा है इंटरनेशनल सनफ्लावर ऑयल एसोसिएशन का। आप क्लियरली इन डाटाओं के अंदर भी देख सकते हो किस तरीके से पाम ऑयल भारत के ऑयल इंपोर्ट को डोमिनेट करता है। अब यही जो पाम ऑयल होता है ये हम इंपोर्ट करते कहां से? दुनिया के सबसे बड़े प्रोड्यूसर्स से, जिसमें Indonesia और मलेशिया शामिल है। इनसे हम भारी मात्रा में ऑयल को इंपोर्ट करते हैं, जिसके कारण से हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ता है, जिसके कारण से हमारे फॉरेक्स रिजर्व जो है वो खर्च होते हैं। इसके साथ में भारत के जो गरीब आबादी है, जो भारी मात्रा में गरीब लोग भारत के अंदर देखने को मिलते हैं, ये ससेप्टिबल हो जाते हैं, वल्नरेबल हो जाते हैं ग्लोबल लेवल की वोलेटाइल ऑयल प्राइजेस से। आप क्लियरली देख सकते हो 2022 के अंदर अचानक से ऑयल प्राइस बढ़े थे, अगर आपको याद होगा तो। इन ऑयल प्राइस के बढ़ने का कारण ये था कि सोयाबीन ऑयल की खेती अर्जेंटीना में फेल हो गई थी, वहीं कनाडा के अंदर ड्रॉट आने की वजह से वहां पर कैनोला ऑयल की जो खेती है उसके ऊपर असर पड़ा था। सनफ्लावर ऑयल रशिया Indonesia से आता है, पर यहां पर युद्ध शुरू हो चुका था। वहीं तीसरी तरफ Indonesia ने एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगा दिया था, जिसके कारण से ऑयल की अवेलेबिलिटी भारत के अंदर थी नहीं, जिसकी वजह से प्राइस बढ़े। 2022 के अंदर इंटरनेशनल प्राइस के बढ़ने के कारण भारत के डोमेस्टिक मार्केट के अंदर भी ऑयल के प्राइस बढ़े और उसके बाद वो कम आए, पर इतने कम नहीं आए जितने पहले थे। ऐसी कंडीशन में, क्योंकि सीधी सी चीज है, जिस चीज का एक बार दाम बढ़ जाता है ना वो फिर नीचे नहीं आता, वो ऊपर ही चलता है। तो यहां पर क्या हुआ कि ऑयल के प्राइसेस जो है वो मार्केट के अंदर स्काई रॉकेट करते रहे और चलते ही रहा इस तरीके का ट्रेंड, और आने वाले समय में इस तरीके का ट्रेंड और कंटिन्यू रहेगा, जिसके कारण से भारत के अंदर जो गरीब जनता है वो इस ऑयल को परचेस करने में बहुत ज्यादा सक्षम नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से फूड सिक्योरिटी के इशू आ रहे हैं। क्योंकि आप सोचो ना कि यार भारत के अंदर आपको कोई भी खाना बनाना है तो उसके अंदर तेल लगता है। अब अगर आप एक ही तेल को कभी बार बार यूज करोगे तो उसके अंदर हाइड्रोजनेटेड ऑयल हो जाता है, वो जो हेल्थ के लिए खराब होता है, जिसके कारण से ऑयल को आप एक बार यूज करके फिर उसको फेंकना पड़ता है, अगर आपको हेल्थ कॉन्शियस हो आप तो। और अगर आप हेल्थ कॉन्शियस नहीं हो, आपके यहाँ पर गरीबी ज्यादा है, तो आप ऑब्वियसली उसी ऑयल को बार बार यूज करना पड़ता है, जिसके कारण से कई सारे हेल्थ इश्यूज आते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा जरूरत है भारत को ऑयल की अवेलेबिलिटी को भारत के मार्केट में मेक श्योर कराना। और आने वाले समय में तो ऑयल के प्राइसेस और बढ़ेंगे, क्योंकि जिस तरीके से जंक फूड और फास्ट फूड की डिमांड बढ़ रही है न्यूक्लियर फैमिली के क्रिएट होने की वजह से, ऐसी कंडीशन के अंदर आने वाले समय में डिमांड और बढ़ेगी, जिसकी वजह से हम लोगों को भारत के अंदर पाम ऑयल के प्रोडक्शन को और इवन जितने ही प्रकार के edible oil हैं उनके प्रोडक्शन को बढ़ाना होगा या फिर उनकी अवेलेबिलिटी को मेक श्योर करना होगा। अब अवेलेबिलिटी को शॉर्ट टर्म के लिए मेक श्योर करने के लिए हम लोगों ने कस्टम ड्यूटी वगैरह जो है वो कम करी थी बाकी सारे ऑयल से। आप क्लियरली यहां पर देख सकते हो 13 मार्च 2024 को भारत ने सोयाबीन के रिफाइंड ऑयल पे और सनफ्लावर ऑयल के ऊपर 32.5 परसेंट की ड्यूटी को कम करके लगभग साढ़े सत्रह परसेंट यानी कि ड्यूटी को सीधे आधे कर दिया था। वहीं 2022 के अंदर जब अचानक से प्राइस बढ़े थे तो उस समय में हम लोगों ने सारी कस्टम ड्यूटी जितने भी प्रकार के सेस सरचार्ज हैं उन सबको तेल से हटाया था ताकि सस्ते रेट के अंदर लोगों के पास में तेल पहुंच सके। पर ये सारी चीजें तो शॉर्ट टर्म है ना, हम लोगों को लॉन्ग टर्म में क्या करना होगा, हम लोगों को लॉन्ग टर्म के अंदर भारत के अंदर ही ऑयल का प्रोडक्शन करना होगा, जिसके कारण से भारत सरकार द्वारा national mission on edible oil, oil palm जो है वो लॉन्च किया गया था, जिसके अंदर कुल मिला के क्या है, देखो हम डायरेक्टली एमएसपी नहीं दे सकते क्योंकि ऑलरेडी फूड क्रॉप के ऊपर लगभग तेईस क्रॉप के ऊपर हम लोग एमएसपी दे रहे हैं, जिसकी वजह से सरकार के बजट के ऊपर भारी बर्डन आता है। ऐसी कंडीशन में हम लोगों ने national mission on edible oil, oil palm के अंदर दो तरीके अपनाए। पहला तो ये कि एक्सटेंशन सर्विस देंगे हम फार्मर को, मतलब फार्मर को एजुकेट करेंगे कि किस तरीके से वो पाम ऑयल के प्रोडक्शन को बढ़ा सकता है। वहीं दूसरी तरफ वायबिलिटी गैप फंडिंग दी जाएगी, मतलब, मतलब एक प्राइस डिसाइड कर दिया जाएगा कि भाई ये है ऑयल पाम का प्राइस, मान लो दो सौ रुपया घोषित कर दिया, एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूं, और किसान ने मार्केट के अंदर जाके जब अपने पाम ऑयल को बेचा या फिर अपने पाम को बेचा तो उनकी प्राइस आई लगभग डेढ़ सौ रुपया। तो भारत सरकार ये जो बचा हुआ गैप है ना पचास रुपए का, ये किसान को रिटर्न करेगी। इस तरीके से वायबिलिटी गैप फंडिंग जो है वो दी जाती है। इससे क्या होता है, किसान को मेक श्योर हो जाता है कि मिनिमम दो सौ रुपए तो मिलेंगे, तो फिर वो क्या करेगा, पाम ऑयल की खेती बढ़ाएगा, जिसके कारण से पाम ऑयल का प्रोडक्शन ज्यादा होगा। पर भारत के अंदर आप समझो कि हमारे पास में जमीन कितनी है और हमारे पास में आबादी कितनी है, हमारे पास में लैंड की कमी है। ऐसी कंडीशन में केवल प्रोडक्शन नहीं बल्कि प्रोडक्टिविटी पे भी तो फोकस करना पड़ेगा। और पाम ऑयल की खास बात यह है कि अगर हम अच्छे बीज और अच्छी टेक्नोलॉजी का प्रयोग करें तो हम हमारे ऑयल के प्रोडक्शन को पर हेक्टेयर में लगभग चार से पांच टन तक ले जा सकते हैं। आप क्लियरली ये देख सकते हो, national mission on oil palm की वेबसाइट के ऊपर ही ये डाटा दिया हुआ है। और इवन पाम ऑयल के अंदर ही कैपेसिटी है कि वो पर हेक्टेयर के ऊपर सबसे ज्यादा प्रोड्यूस हो सकता है। ऐसी कंडीशन में हमको चाहिए प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, जिसके कारण से हम मलेशिया से बात कर रहे थे जो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, पर Indonesia ने हम लोगों को ऑफर किया कि हम आपके साथ कोलेबरेट करेंगे ताकि भारत के अंदर पाम ऑयल की प्रोडक्टिविटी बढ़े, हाई यील्ड प्रोडक्शन हो, साथ में disease resistant palm oil seed भी क्रिएट हो सके, जिसके कारण से भारत के अंदर जो पाम ऑयल की डिपेंडेंसी ग्लोबल मार्केट के ऊपर है वो कम हो और भारत के अंदर प्रॉपर फूड सिक्योरिटी जो है मेंटेन हो। इसके लिए Indonesia ने भारत की तरफ हाथ बढ़ाया है। आप क्लियरली इस आर्टिकल के अंदर देख सकते हो।
बट बात आती है कि Indonesia ने भारत की मदद क्यों की या फिर Indonesia भारत की मदद करना क्यों चाहता है। इसके पीछे एक सिंपल सा रीजन ये है कि Indonesia को भी बदले में भारत से फेवर चाहिए। देखो Indonesia के अंदर जो स्टेपल क्रॉप है, मतलब जो रेगुलर खाया जाने वाला भोजन है, वो है चावल। पर Indonesia के अंदर चावल की कमी है, क्योंकि ये तो आइलैंड कंट्री है ना, वहां पर थोड़ा खारा पानी ज्यादा देखने को मिलता है, जो कि राइस के लिए बहुत अच्छा है नहीं, जिसके कारण से भारत के ऊपर डिपेंडेंट है चावल के लिए। पर भारत क्या करता है, भारत कभी भी एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगा सकता है। इस कारण से इनको भी चाहिए कि Indonesia के अंदर ही चावल का प्रोडक्शन हो सके, और भारत सबसे बड़ा ग्लोबल लेवल का चावल का एक्सपोर्टर है ही। ऐसी कंडीशन के अंदर अगर भारत की मदद Indonesia को मिलेगी तो ऑब्वियसली Indonesia के अंदर भी चावल का प्रोडक्शन अच्छा हो पाएगा, और अगर चावल का प्रोडक्शन अच्छा होगा तो उसकी वजह से वहां पर भी फूड सिक्योरिटी मेंटेन होगी। मतलब जो पूरी कहानी है उसके अंदर Indonesia भारत की मदद इसलिए करना चाहता है कि Indonesia को भी भारत की मदद चाहिए, जिसके कारण से दोनों एक दूसरे के एक इंपॉर्टेंट पार्टनर फूड सिक्योरिटी के रूप में साबित हो सकते हैं आने वाले समय में। आई होप ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे सब्सक्राइब कमेंट करना। UPSC CSE की तैयारी करना, India के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो आप लोगों के पास में बहुत अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन ही रहा है, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। Delhi के Karol Bagh मुखर्जी नगर के अंदर, Prayagraj की सिविल लाइंस के अंदर हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं। अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।